उत्तराखंड में सीएम की साफ हुई तस्वीर, बीजेपी विधायक दल की बैठक में लिया गया बड़ा फैसला, पुष्कर सिंह धामी के नाम पर लगी मुहर। उत्तर प्रदेश में खत्म हुआ मतदान, महाराजगंज से बीजेपी के रविकांत पटेल ने मारी बाजी, मैनपुरी में बीजेपी की अर्चना भदौरिया ने दर्ज कराई जीत। चंदौली में पूर्व सांसद पंचायत सदस्यों से मांग रहे मदद, सोशल मीडिया पर वायरल हुआ वीडियो। हरिद्वार में ज्वालापुर विधायक ने की समीक्षा बैठक, विकास कार्यों को लेकर की गई समीक्षा, सड़क और नहर निर्माण को जल्द पूरा किया जाएगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं KajolNarayan. शाम के जब सात बजते हैं तो वक्त हो जाता है प्रदेश और देश की उस हलचल को जानने का जिसने पूरे मुल्क की तस्वीर और तासीर बदल कर रख दी है। और जब बात तस्वीर की होती है तो सबसे पहले हम 7KiBaat में वो सात तस्वीरें आपको आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर दिखाने जा रहे हैं जिन्होंने आपकी जिंदगी में गहरा असर डाला है। सबसे पहली तस्वीर, राफेल पर फिर से विवाद शुरू हो गया है। दूसरी तस्वीर में आप जानेंगे संजय सिंह और अखिलेश यादव की मुलाकात आखिर क्यों हुई है। तीसरी तस्वीर में भीषण गर्मी में बिजली संकट से पूरा पंजाब जूझ रहा है। वहीं चौथी तस्वीर में जिला पंचायत अध्यक्ष चुनाव की तस्वीरें आपके साथ साझा करेंगे। वहीं पांचवी तस्वीर में दरभंगा ब्लास्ट में जो गिरफ्तारी हुई है उसको लेकर हम चर्चा करेंगे। छठी तस्वीर में आप देख सकते हैं कि पंद्रह साल के रिश्ते का आखिरकार आमिर और किरण राव ने अंत कर दिया है। सातवीं तस्वीर और आखिरी तस्वीर में हम बात करेंगे मौसम के दोहरे चेहरे की। जी हां, सबसे पहले बात पहली तस्वीर से शुरू करते हैं। राफेल फाइटर प्लेन के सौदे की जांच के लिए फ्रांस में एक जज की नियुक्ति की गई है। फ्रांस की पब्लिक प्रोसिक्यूशन सर्विस के मुताबिक मजिस्ट्रेट ने जांच शुरू कर दी है। सौदे में भ्रष्टाचार के साथ ही पक्षपात के आरोपों की भी जांच की जाएगी। राफेल डील की फ्रांस में जांच की बात सामने आने के बाद कांग्रेस को मानो बैठे बिठाए मुद्दा मिल गया हो केंद्र सरकार को घेरने का। दरअसल कांग्रेस महासचिव और प्रवक्ता रणदीप सिंह सुरजेवाला ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा है कि ये पहली दृष्टि में ही भ्रष्टाचार दिखाई दे रहा है। साथ ही उन्होंने आगे क्या कहा वो भी आपको समझाते हैं। सुरजेवाला ने कहा कि फ्रांस में प्रथम दृष्टया भ्रष्टाचार के आरोप सामने आए हैं, तो सरकार जेपीसी की जांच क्यों नहीं करवाती? यदि दाल में कुछ काला नहीं है तो फिर जांच से सरकार को डर किस बात का है? यदि दाल में कुछ काला है तो फिर बात अलग ही है। सुरजेवाला ने कहा कि ये राष्ट्र की सुरक्षा से जुड़ा मामला है, इसलिए जेपीसी जांच होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि पारदर्शिता, जवाबदेही, भ्रष्टाचार मुक्त शासन देना सरकार की संवैधानिक जिम्मेदारी है।
भाई ये तो होना ही था, जब बात राफेल की हो और कांग्रेस कुछ ना बोले, ऐसा कैसे हो सकता है। आपको बता दें कि फ्रांस और भारत के बीच राफेल विमानों का सौदा हुआ था, जिसको लेकर अब भी केंद्र सरकार और कांग्रेस में ठनी रहती है। चलिए अपनी दूसरी खबर में रुख करेंगे यूपी की सियासत का। आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह आज अचानक समाजवादी पार्टी के लखनऊ स्थित दफ्तर पहुंच गए। यहां उन्होंने यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव से मुलाकात की। इस खबर के बाद से यूपी की सियासी हलचल तेज हो गई है। फिजाओं में सियासी दौर ज्यादा नजर आ रहा है। कयास लगाए जा रहे हैं कि क्या आगामी विधानसभा चुनाव के लिए आप और सपा का गठबंधन हो सकता है। एक दिन पहले ही बहुजन समाज पार्टी सुप्रीमो यानी कि मायावती ने कहा था कि समाजवादी पार्टी की लाचारी है कि वो उत्तर प्रदेश में आगामी विधानसभा चुनाव छोटी पार्टियों के साथ मिलकर लड़ेगी। ये बात हमने कल अपने खास प्रोग्राम सात की बात में भी बताई थी। उन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी ऐसा इसलिए करने पर मजबूर है क्योंकि देश की अधिकतर बड़ी और प्रमुख पार्टियां चुनाव में इनसे किनारा करना ही ज्यादा बेहतर समझती हैं। मायावती इस पर ट्वीट भी करती हैं, जरा उस ट्वीट को भी सुनिए। दरअसल समाजवादी पार्टी की घोर स्वार्थी, संकीर्ण और खासकर दलित विरोधी सोच और कार्यशैली आदि के कड़वे अनुभवों और इसके भुक्ति भोग होने के कारण देश की अधिकतर बड़ी और प्रमुख पार्टियां चुनाव में इनसे किनारा करना ही ज्यादा बेहतर समझती है, जो सर्वविदित है। दरअसल समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव साल 2022 में होने वाले विधानसभा चुनाव में किसी भी बड़े राजनीतिक दल से गठबंधन से पहले ही साफ इनकार कर चुके हैं। उन्होंने कुछ समय पहले कहा था कि समाजवादी पार्टी छोटी पार्टियों के साथ मिलकर चुनावी मैदान में उतरेगी। तो आज की मुलाकात क्या रंग लेकर आती है, ये देखने वाली बात होगी। भीषण गर्मी में पंजाब में बिजली संकट गहराया हुआ है। अब इस पर सियासत भी गर्मा गई है। अब इतनी गर्मी हो गई तो भला आम जनजीवन कैसे चलेगा और आम आदमी कैसे राहत की सांस ले पाएगा। शुक्रवार को शियत बसपा गठबंधन ने प्रदेश में प्रदर्शन किया था। वहीं शनिवार को आम आदमी पार्टी ने सिसवा में सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह के फार्म हाउस का घेराव कर लिया। पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को रोकने के लिए बैरिकेडिंग की हुई थी। कार्यकर्ताओं ने पहला बैरिकेड तोड़ दिया, जिसके बाद पुलिस ने प्रदर्शनकारियों पर पानी की बौछार की। इस दौरान आम आदमी पार्टी के पंजाब प्रदेशाध्यक्ष और सांसद भगवंत मान तबीयत खराब होने के कारण लौट गए। वहीं प्रदर्शन के मद्देनजर सीएम हाउस की सुरक्षा को बेहद बढ़ा दिया गया था, लेकिन भीड़ देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वहां का क्या हाल रहा होगा। पंजाब भाजपा ने बिजली के अघोषित कटों से उद्योगों को हो रहे नुकसान और आम जनता की बढ़ती मुश्किलों के लिए मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह को जिम्मेदार ठहरा दिया, कटघरे में खड़ा कर दिया। भाजपा के प्रदेश प्रधान अश्विनी शर्मा ने कहा है कि राज्य की जनता फ्री बिजली नहीं बल्कि 24 घंटे बिजली की मांग कर रही है। तस्वीरें देखिए और अंदाजा लगाइए कि क्या हाल हो रहा होगा पंजाब में जनता का।
पिछले कई दिनों से लगातार बिजली के लंबे कट जाने से लोगों को खासा परेशानी हो रही है। इससे लोगों को परेशानियों का लगातार सामना करना पड़ रहा है। अब भी राहत मिलती हुई नजर नहीं आ रही है। बिजली कटों के खिलाफ शुक्रवार को शियत के प्रांतीय महासचिव और पूर्व वन मंत्री हंसराज जोसन के नेतृत्व में शियत और बसपा कार्यकर्ताओं ने बिजली बोर्ड के दफ्तर के आगे धरना किया। पंजाब सरकार और पावरकॉम के खिलाफ नारेबाजी भी कर दी। फिरोजपुर के सांसद सुखबीर सिंह बादल ने कहा है कि पंजाब सरकार पहले जहां हर मुद्दे पर नाकाम साबित हुई, वहीं अब गर्मी के दिनों में लोगों को बिजली नहीं मिल पा रही है। साथ ही उन्होंने कहा कि अगर बिजली सप्लाई ठीक नहीं की गई तो अकाली दल बड़ा संघर्ष शुरू करेगा। अब ये सियासी ऊंट किस करवट बैठेगा, इस पर पूरे देश की निगाहें बनी हुई हैं। उत्तर प्रदेश में जिला पंचायत अध्यक्ष पद के लिए सुबह 11 बजे से मतदान शुरू होने के बाद 3 बजे वोटिंग खत्म हो गई। जिला पंचायत अध्यक्ष पद के लिए दावेदारी कर रहे प्रत्याशियों के लिए अब फैसले की घड़ी आनी थी। मतदान, मतगणना शुरू हो गई थी और वोटिंग के बाद अब मतदान की गिनती भी शुरू हो गई। नतीजे भी सामने आ गए। दरअसल फर्रुखाबाद से भाजपा समर्थित मोनिका यादव को जीत मिली, वहीं कासगंज से निर्दलीय प्रत्याशी रत्नेश कश्यप को जीत मिली है। महाराजगंज से बीजेपी के रविकांत पटेल को जीत हासिल हुई। हाथरस से बीजेपी की सीमा उपाध्याय ने जीत हासिल की। मुलायम के गढ़ मैनपुरी में बीजेपी की अर्चना भदौरिया को जीत मिली है, जहां पर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं। वोटिंग से पहले भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी की ओर से ये दावे किए जा रहे थे कि उन्हीं के सबसे ज्यादा जिला पंचायत सदस्य जीते हैं और अध्यक्ष भी उन्हीं के अधिक बनेंगे। ऐसे में सियासी पार्टियों ने ज्यादा से ज्यादा जिला पंचायत सदस्यों को सहेजने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी है, क्योंकि 2022 का विधानसभा चुनाव भी करीब है। यूपी के 75 जिलों में से आज तिरपन सीटों पर वोटिंग हुई। दरअसल 22 जिला पंचायत अध्यक्ष प्रदेश में निर्विरोध चुने जा चुके हैं, जिनमें से 21 बीजेपी के हैं। वहीं एक जिला पंचायत अध्यक्ष सपा से निर्विरोध चुना गया है। तो यूपी की सियासत में फिलहाल ये चल रहा है, तैयारियां 2022 की हो रही हैं। अब आगे बात करते हैं बिहार की। दरभंगा रेलवे स्टेशन पर 17 जून को सिकंदराबाद से आए कपड़े के पार्सल में हुए ब्लास्ट मामले में शुक्रवार को यूपी के शामली से गिरफ्तार दो संदिग्ध आतंकियों को शनिवार को पटना लाया गया। एनआईए के अधिकारी कासिम और सलीम को लेकर पटना एयरपोर्ट पहुंचे। यहां से कड़ी सुरक्षा के बीच उन्हें कोर्ट ले जाया गया। दोनों को आज एनआईए कोर्ट में पेश किया गया। आतंकियों से पूछताछ के लिए एनआईए कोर्ट से रिमांड मांगेगी। मालूम हो कि शुक्रवार को उत्तर प्रदेश के शामली से दरभंगा पार्सल ब्लास्ट मामले के मास्टरमाइंड मोहम्मद कासिम और हाजी सलीम को गिरफ्तार किया गया। ये इस मामले में चौथी गिरफ्तारी है। मिली जानकारी के अनुसार हाजी सलीम उर्फ टुइया शामली के कैराना के बिस्तियाना मोहल्ले और कासिम उर्फ कफिल अलाखुर्द का निवासी है।
बता दें कि इस मामले में दो अन्य संदिग्धों मोहम्मद नासिर खान और इमरान मलिक को एनआईए ने 30 जून को हैदराबाद से ही गिरफ्तार कर लिया था। दोनों संदिग्ध खास भाई हैं और उनके तार लश्कर से जुड़े हुए हैं। इन दोनों को कल कोर्ट में पेश करने के बाद रिमांड पर ले लिया गया है। हैदराबाद से गिरफ्तार दोनों भाइयों को एनआईए की टीम शुक्रवार को ट्रांजिट रिमांड पर पटना लेकर आई थी। कड़ी सुरक्षा के बीच दोनों की पेशी कराई गई थी। और अब आगे बढ़ते हुए आज की सबसे ट्रेंडिंग खबर का रुख करेंगे, जो कि ट्विटर पर भी ट्रेंड कर रही है और गूगल पर भी ट्रेंड कर रही है। ये है बात मिस्टर परफेक्शनिस्ट की। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं आमिर खान के रिश्ते की। रिश्ते कब किस मोड़ पर आ जाएं कहना थोड़ा सा मुश्किल है। कुछ ऐसा ही रिश्ता आज खत्म हो गया। पंद्रह साल की शादी के बाद आमिर खान और किरण राव ने अपने रिश्ते को खत्म करने का फैसला किया। आमिर और किरण ने एक ज्वाइंट स्टेटमेंट में इस बात का ऐलान किया, जिसके बाद तहलका समझ गया और बॉलीवुड जगत में हर कोई शौक रह गया कि अब दोनों के रास्ते अलग हो रहे हैं। दोनों अब अपनी जिंदगी को पति पत्नी के बजाय अलग अलग जिएंगे। ये खबर दोनों के फैंस के लिए बहुत चौंका देने वाली थी और ये खबर ब्रेकिंग भी बन गई थी। आमिर खान और किरण राव ने अपने स्टेटमेंट में लिखा, इन पंद्रह खूबसूरत सालों में हमने एक साथ जीवन भर के अनुभव, आनंद और खुशी को शेयर किया है। हमारा रिश्ता सिर्फ विश्वास, सम्मान और प्यार में बढ़ा है। अब हम अपने जीवन में एक नया अध्याय शुरू करना चाहेंगे, पति पत्नी के रूप में नहीं बल्कि सह माता पिता और परिवार के रूप में। हमने कुछ समय पहले एक अलग होने के प्लान को शुरू किया था। अब इस व्यवस्था को औपचारिक रूप देने में सहज महसूस कर रहे हैं। आपको ये बता रहे हैं कि आमिर खान और किरण राव की मुलाकात फिल्म लगान के सेट से शुरू हुई थी। किरण फिल्म लगान में बतौर असिस्टेंट डायरेक्टर काम कर रही थी। दोनों को वहीं से प्यार हो गया और दोनों ने 28 दिसंबर 2005 को शादी कर ली थी। 2011 में सरोगेसी की मदद से दोनों ने बेटे आजाद का स्वागत किया था। अब उनके फैंस इस पर नजर बनाए हुए हैं कि आखिरकार आजाद की कस्टडी किसे मिलेगी, आजाद किसके पास रहेगा, मम्मी के पास या पापा के पास। पंद्रह साल की शादी में किरण और आमिर ने कई उतार चढ़ाव देखे हैं और कई चीजों का मिलकर सामना भी किया है। किरण से पहले आमिर खान ने रीना दत्ता से शादी की थी। हालांकि माना यह जाता है कि किरण के प्यार में पड़ने के बाद उन्होंने रीना दत्ता से अपनी शादी को खत्म करने का फैसला किया। रीना दत्ता संग आमिर खान के दो बच्चे आरा खान और जुनैद खान हैं। लेकिन कुछ ऐसी भी अटकलें हैं कि आमिर खान किसी और को पसंद करने लगे हैं और इसी वजह से रिश्ता खत्म होने की कगार पर आ चुका है। अब हमारी सातवीं खबर यानी कि सातवीं तस्वीर और आखिरी तस्वीर में हम बात करेंगे दिल्ली के बदलते मौसम के बारे में, या ये कहें कि उत्तर भारत के मौसम जो बदल रहा है और मौसम जिस तरह से रंग बदल रहा है, क्योंकि कहीं धूप खिल रही है और कहीं बारिश हो रही है। दिल्ली में मानसून का इंतजार अब भी बरकरार है। कल हल्की सी बारिश हुई, कुछ राहत जरूर मिली। दिल्ली के तापमान में तकरीबन कुछ गिरावट दर्ज की गई थी। ये मामूली सी गिरावट थी तीन डिग्री की।
कल तापमान 40 डिग्री के करीब बना हुआ था, जो कि जुलाई महीने के हिसाब से सामान्य से कई डिग्री ज्यादा चल रहा था, जिसकी वजह से दिल्ली और आसपास के इलाकों में भीषण गर्मी और लू के थपेड़े पूरे दिन लोगों को परेशान करते रहे। वहीं कल शाम में हुई हल्की बूंदाबांदी ने लोगों को कुछ राहत जरूर दी, जिससे तापमान में कुछ गिरावट मिली है। यानी जो तापमान 40 डिग्री के करीब चल रहा था वो लुढ़क कर तकरीबन 37 डिग्री तक पहुंच गया। लेकिन अभी भी मौसम में उमस बरकरार है, आज भी लोग परेशान हैं। शुक्रवार शाम हुई बारिश के बाद शनिवार की सुबह का मौसम खुशनुमा नजर आया। आसमान में बादल छाए हुए हैं, हल्की ठंडा हवाएं चल रही हैं, महसूस की जा सकती हैं। वही दिन चढ़ने के साथ साथ मौसम गर्म और उमस भरा हो गया है। फिलहाल की बात करूं तो फिलहाल बेहद गर्मी है बाहर। हालांकि बीते दिनों की गर्मी और 40 के पार जो पारा चल रहा है उससे कहीं ना कहीं परेशानी लगातार बढ़ रही है। दिल्ली और दिल्ली एनसीआर के कई लोगों को राहत तो मिली है, लेकिन अगर बात की जाए इस बहरूपीय मौसम की तो ये राजस्थान, हरियाणा, पंजाब में कहर बरपा रहा है। यहाँ पर तो धूप खिली हुई है, लेकिन कुछ जगहों पर बारिश से लोगों का हाल बेहाल है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ बिहार, असम और महाराष्ट्र की। यहाँ पर लगातार बारिश हो रही है, जिसकी वजह से लोगों का जीवन अस्त व्यस्त हो गया है। तो इन्हीं सात खबरों के साथ सात की बात में इतना ही। कल फिर लौटेंगे सात की बात में सात तस्वीरों पर बात करने के लिए, क्योंकि इससे सीधा सरोकार आप तक है।